किचन और घर का काम तो हम डेली ही करते हैं, लेकिन इन कामों को अगर हम कुछ स्मार्टनेस के साथ करें तो हमारा काफ़ी सारा समय और पैसा भी बच सकता है। तो ऐसे ही टिप्स आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ जो आपकी डेली लाइफ को काफ़ी हद तक आसान बनाएँगे। तो अगर आपको आज का वीडियो पसंद आए तो फैमिली दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो मेरा पहला टिप है बच्चों के टॉय को लेकर। तो इस तरह के जो इलेक्ट्रॉनिक या फिर सेल वाले टॉय होते हैं ना, तो देखिए ये जो कार है ये इलेक्ट्रॉनिक है और इसको तो हम ऑफ़ कर सकते हैं, ये ख़राब नहीं होने वाली है। लेकिन जो इसका रिमोट होता है ना, तो देखिए इस तरह से मैंने इसको ऑफ़ कर दिया है, इसमें कोई भी फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। लेकिन इसका जो रिमोट होता है इसमें जो है सेल होते हैं, क्योंकि जब हम सेल को डालते हैं तभी ये काम करता है। देखिए इस तरह से सेल इसमें पड़े हुए हैं और हम क्या करते हैं, जब भी बच्चे इसको यूज़ करते हैं तो हम सेल डाल के तो देते ही हैं, लेकिन जब बच्चे इसको यूज़ नहीं करते हैं तो हम ऐसे ही इसको उठा के रख देते हैं। लेकिन हमें ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, हमें इनके सेल को निकाल के रखना चाहिए। इससे क्या होता है कि सेल जल्दी से ख़राब नहीं होता है, इसकी जो शेल्फ़ लाइफ है वो बढ़ जाती है। तो जब भी इस तरह का कोई भी टॉय हो जिसमें सेल हो तो आप सेल को निकाल के रख दीजिए और सेल को अलग, टॉय को अलग आप करके रख सकते हो। तो इससे जो है सेल की शेल्फ़ लाइफ बढ़ जाती है और साथ ही साथ जो टॉय है ना हमारे सेफ़ रहते हैं। तो इस तरह से आप छोटे-छोटे टिप को यूज़ करके अपने काफ़ी सारे समय और पैसा को बचा सकते हो। तो अगर हम इसी में सेल को पड़ा रहने देंगे ना तो बहुत ही जल्दी से ख़राब हो जाएगा, तो हमारा काफ़ी ज़्यादा जो पैसा है ना वेस्ट होता है। तो इस तरह से हम छोटे-छोटे टिप्स को यूज़ करके अपने पैसे की बचत कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ टिप आपको पसंद आई होगी। अगला टिप है हमारा शॉक्स को लेकर। तो यहाँ पर देखिए जो बच्चों के शॉक्स होते हैं काफ़ी ज़्यादा छोटे-छोटे होते हैं। जब हम इनको रखते हैं तो ये हमें टाइम पे नहीं मिल पाते हैं, कभी एक गुम हो जाता है तो कभी एक गुम हो जाता है। तो इसको रखने का तरीका एक तो ये है कि आप इस तरह से रख सकते हो और दूसरा ये कि जो बड़ों के शॉक्स होते हैं ना, इनको भी हम ऐसे ही रख सकते हैं, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा फैले-फैले नज़र आएंगे, तो इनको रखने का भी तरीका मैं आपको बताने वाली हूँ। तो यहाँ पर मैं दो से तीन तरीके आपको बताऊँगी, जो भी आपको पसंद आए ना उस तरीके से आप रख सकते हो। तो छोटों के, छोटे बच्चों के जो शॉक्स होते हैं ना, इनको भी हम इसी तरह से रख सकते हैं। तो एक तरीका मैंने आपको बता दिया, दूसरा तरीका इस तरह से आपको रखना है शॉक्स को और रोल करते हुए देखिए वापस से जो इसका इलास्टिक वाला पार्ट होता है इसको हमें खोल देना है। तो दूसरा तरीका ये हो गया है। तो जो बच्चों के शॉक्स होते हैं इनको हम दो तरीके से रख सकते हैं और जो बड़ों के शॉक्स होते हैं इनको भी हम सेम तरीके से रख सकते हैं। इस तरीके से भी आप रख सकते हो। देखिए एक शॉक्स हमें थोड़ा सा ऊपर की साइड रखना है और एक नीचे की साइड, और उसका जो बचा हुआ पार्ट है वो हमें पीछे के साइड फोल्ड कर देना है। और इस तरह से रोल करने के बाद देखिए इसको हमें ऐसे खोल देना है।
तो इससे क्या होगा कि दोनों सॉक्स एक साथ ऑर्गेनाइज हो जाएंगे, स्पेस भी कम लेंगे और बिल्कुल भी मैसी नहीं दिखाई देंगे। तो बहुत ही बढ़िया सा तरीका है सॉक्स को ऑर्गेनाइज करने का। अगर आपको इस तरह से नहीं रखना है, आपको नहीं समझ में आ रहा कि इसको हम कैसे रखें, तो एक तरीका मैं आपको और बताने वाली हूँ। तो इसके लिए देखिए आपको सॉक्स को जो है ना इस तरह से रखना है, एक के ऊपर एक, और जो दूसरा सॉक्स हम रख रहे हैं ना इसको एक साइड से हमें थोड़ा सा ज़्यादा रखना है और इस तरह से देखिए हमें फोल्ड करना है। और जो ये लास्ट वाला पार्ट बचा हुआ है इसको हमें फोल्ड करते हुए जो अंदर पॉकेट सा बन जाता है ना इसके अंदर हमें डाल देना है। देखिए इस तरह से हमें डाल देना है। तो इस तरह से ये हमारा एक पैकेट सा बन के रेडी हो गया है। इन तीनों तरीकों में से जो भी आपको तरीका पसंद आए उस तरीके से आप सॉक्स को ऑर्गेनाइज कर सकते हो। तो उम्मीद करती हूँ ये भी टिप आपको पसंद आई होगी। एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अगला टिप है हमारा इस तरह की चप्पल को लेकर। तो जब भी हम हील वाला चप्पल पहनते हैं ना, हम सभी को पहनना बहुत पसंद होता है, लेकिन इसमें हमें प्रॉब्लम तब आती है जब हम इसको वियर करते हैं और हील जो है काफ़ी ज़्यादा होता है। तो क्या होता है जब हम इसको पहनते हैं तो हमारे पैर में जो है नसें होती हैं उनमें खिंचाव होने की वजह से पैर में दर्द होने लगता है। तो देखिए इस तरह से हम पहनते हैं और हील के साइड जहाँ पर होता है ना वहाँ पर नसों में खिंचाव आता है, ब्लड सर्कुलेशन हमारा अच्छे से नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा पेन होने लगता है। तो इस पेन से हम कैसे रिलीफ पाएँ वो मैं आपको बताने वाली हूँ। तो आपको क्या करना है, जब भी आप हाई हील की चप्पल पहने तो आप जब पहन लें उसके बाद आपको क्या करना है, इस तरह से चप्पल को उल्टा करना है और इस पर पैर को इस तरह से रख लेना है। इससे क्या होगा कि जो ब्लड सर्कुलेशन है बढ़िया से होगा और जितना भी पेन है ना उसमें आपको बहुत ही जल्दी से रिलीफ मिल जाएगा। कुछ भी मसाज वगैरह आपको कुछ नहीं करने की ज़रूरत पड़ेगी, बस आपको थोड़ी देर के लिए पैर को चप्पल पे उल्टा रख लेना है। तो इससे देखिए हमने जो हमारा पीछे के साइड ऊंचा रहता था ना वो नीचे के साइड आ जाएगा और आगे का पार्ट जो है थोड़ा सा ऊंचाई पे आ जाएगा, जिससे ब्लड सर्कुलेशन बहुत ही बढ़िया से होगा और पेन हमारा जो है बिल्कुल रिमूव हो जाएगा। तो इस तरह से हम छोटी-छोटी टिप को यूज़ करके अपने काम को काफ़ी ज़्यादा आसान बना सकते हैं। तो जब भी आप हाई हील की चप्पल को पहने उसके बाद इस टिप को करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो उम्मीद करती हूँ ये भी टिप आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा ताकि हर लेडीज़ तक ये इन्फॉर्मेशन पहुँच सके और वो भी इस टिप को यूज़ करके अपने कामों को आसान बना पाएँ। अगला टिप है हमारा चश्मे के बॉक्स को लेकर। तो इस तरह का जो चश्मा होता है ना हम सभी के पास होता है, क्योंकि कुछ ना कुछ हमारे फैमिली मेम्बर होते हैं जो कि चश्मा लगाते हैं और ये बॉक्स जो है एक्स्ट्रा में पड़ा रहता है। तो इसको हम कई तरीके से यूज़ कर सकते हैं, उसमें से एक तरीका मैं आज आपको बताने वाली हूँ। तो इस तरह के देखिए जो सिलाई करने वाले सुई होते हैं ना, ये हम सभी के पास होते हैं, तो हम इसमें ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। लेकिन ऐसे ही हम डालेंगे तो सुई जो है इधर-उधर गुम हो जाएगी।
तो इसके लिए आपको लेना है मैग्नेट और इस मैग्नेट को आप इसमें करके डाल दीजिए, जितने भी सुई होंगे इसमें चिपक जाएँगे और अच्छे से ऑर्गेनाइज भी रहेंगे। तो इस तरह से जो हमारी वेस्ट चीज़ें पड़ी थी उनका हम यूज़ भी कर पाएँगे। तो इसको हम कई तरीके से यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको इसका वीडियो चाहिए तो मैंने ऑलरेडी इसके लिए वीडियो शेयर किया हुआ है, आप चैनल पर जाकर देख सकते हो। तो बहुत ही बढ़िया सा टिप है, इसमें हमारा कुछ भी खर्च नहीं होने वाला है। एक तरीके से हमारा जो कबाड़ चीज़ पड़ी हुई थी ना, उसको भी हम यूज़ कर सकते हैं। अगला टिप है हमारा सिलेंडर को लेकर। तो सिलेंडर हर घर में यूज़ होता है, लेकिन इसमें प्रॉब्लम तब आती है जब हम सिलेंडर को अपने किचन में लगाते हैं और कभी-कभी क्या होता है कि हमारे पास इसका स्टैंड नहीं होता है या फिर होता है तो टूट जाता है। तो उस केस में हम क्या करते हैं, सिलेंडर को ऐसे ही अपने फ्लोर पे रख देते हैं, जिसकी वजह से होता क्या है कि जो नीचे के साइड है ना, जब हम कभी पोछा वगैरह लगाते हैं या फिर धुलते हैं फ्लोर को, तो ये जो है जंग छोड़ने लगता है और वो निशान फ्लोर पे आ जाता है। तो ऐसा हम क्या करें कि बिना स्टैंड के इस सिलेंडर को हम रख पाएँ। तो इसके लिए बहुत ही बढ़िया सा टिप शेयर करूँगी, क्योंकि कभी-कभी वो पॉसिबल नहीं हो पाता है कि हम तुरंत का तुरंत इसका जो स्टैंड है वो लेकर आएँ। तो उस केस में आप इमरजेंसी में इस टिप को यूज़ कर सकते हो। बहुत ही यूज़फुल है और बिल्कुल फ्री में हमारा जुगाड़ हो जाता है, कोई भी हमारा पैसा नहीं खर्च होने वाला है। तो देखिए इस तरह के जो हमारे पुराने मेटल के बैंगल होते हैं, जो कि शाइन कम हो जाती है या फिर कभी-कभी नग निकल जाता है, हम इनको नहीं पहनते हैं, तो आप इस तरह से देखिए नीचे के साइड इसको लगा सकते हो। तो इससे क्या हो जाता है कि सिलेंडर के नीचे स्पेस बन जाता है, कभी पोछा लगाएँ या फिर पानी से धुलें तो ये सिलेंडर तक नहीं पहुंचता है। तो इस तरह से आप जो है छोटे-छोटे जुगाड़ करके अपने कामों को आसान बना सकते हो। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां से देख सकते हो। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।